लौट के जनक घर को आई, घर वालों ने खूब सुनाई। स्टार प्लस का शो झनक, जिसमें आप देख रहे हैं कि भाई जनक जो है अनिरुद्ध को बचाने के लिए कि जिससे कि ऊपर अनिरुद्ध के ऊपर जितनी भी मुसीबत उसकी वजह से आ रही है, सवाल जवाब, अब उसको आगे ज़िंदगी में ना देखना पड़े, जिसके चलते वो बासु हाउस छोड़ चुकी है और वो जा रही है तेजस के पास। अब जहाँ पर छोटौन ने जनक को मार्केट में देख लिया, बस स्टैंड के पास देख लिया तो उसे सवाल जवाब करता है। वहीं इसी बीच में छोटौन ने अनिरुद्ध को भी बता दिया तो अनिरुद्ध हो रहा है जनक के लिए परेशान, जिसके बाद में भाई अनिरुद्ध पुलिस को भेज देता है तेजस की तरफ़, जहाँ पे वो होटल होता है वहीं पर भेज देता है। और कैसे जैसे करके अब अनिरुद्ध और फ़ोटो छोटौन जो है भाई जनक को वापस बासु हाउस लेकर आते हैं। बासु हाउस में एक अलग ही नज़ारा देखने को मिलता है, जहाँ पे सब काफ़ी ज़्यादा सवाल जवाब करते हैं कि आखिरकार झनक तुम्हें कैसे मिली, तुम तो Arshi बोलती है, तुम तो बोल रहे थे कि तुम मीटिंग में हो, तो जिसके बाद में काफ़ी कुछ हुआ। लेकिन वहाँ पे जनक बोलते हैं नहीं अभी फिर से झूठ बोल रहे हैं, मेरे को यहाँ ज़बरदस्ती लाया गया है, मैं यहाँ नहीं आना चाहती, मैं वापस कश्मीर जाना चाहती हूँ, लेकिन मेरे को नहीं जाने दिया जा रहा। वहाँ पर पुलिस आ जाती है, काफ़ी हंगामा होता है, जिसके बाद मैं फिर से यहाँ पर आ गई हूँ। तो जिसके बाद में भाई सभी लोग सवाल करते हैं, तो इसी बीच में अनिरुद्ध जो है जनक को सपोर्ट करते हुए जनक के लिए घर वालों से झगड़ा करता है कि यही रहेगी, वो बहुत खतरनाक आदमी, मैं जानता हूँ तेजस को पहले से ये और वो। तो सभी घर वाले कहते हैं कि ठीक है तुम इसके पति को बुला दो और ये किस्सा ही ख़त्म करो और इसको वापस भेज दो, ये कोई धर्मशाला नहीं है, ये मेरा घर है, ये बासु हाउस है। जिसके बाद में अब अनिरुद्ध जो है भाई पूरी तरह जनक के लिए लड़ाई कर रहा है, वहाँ पे जनक चुप है। तो एक तरफ आपको बता दें Arshi और जनक में भी बहस देखने को मिलने वाली है, तो देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है। जहाँ पर अब अनिरुद्ध को समझ में आने लगा, अनिरुद्ध ये सोच रहा है कि मैं जनक की इतनी परवाह क्यों कर रहा हूँ, क्या मैं उसी के लिए कर रहा हूँ बस, या फिर आखिर क्यों मुझे उसकी फ़िक्र हो रही है इतनी ज़्यादा। तो उसको ये समझ में नहीं आ रहा है कि अनिरुद्ध को धीरे धीरे भाई जनक से प्यार होता जा रहा है। तो ये देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है कि अब आखिरकार कैसे अनिरुद्ध उसको सपोर्ट कर रहा है, कैसे उसका साथ दे रहा है, बाकी कर कैसे झनक फिर से बासु हाउस में रहने वाली है। देखना बेहद इंटरेस्टिंग होगा। वेल आपका इस पर क्या है कहना कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी लेटेस्ट अपडेट के लिए।